नमस्कार दोस्तों, मैं पुनीत कुमार ओझा। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा उस विषय पर जो कि इस समय पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा एक बर्निंग इशू की तरह बना हुआ है और सबसे बड़ा हॉट टॉपिक है पूरी दुनिया के लिए। दोस्तों, मैं आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा रशिया और यूक्रेन के बीच जिस तरीके से जो बहुत ही ख़राब हालात चल रहे हैं, जो कि पिछले तीन दिनों से युद्ध की हालत में तब्दील हो चुके हैं। दोस्तों, ये पूरी दुनिया के लिए बहुत ही ज़्यादा मैं कह सकता हूँ कि नाजुक पल है। हालांकि अब ये दौर वो नहीं है कि फिर से एक विश्व युद्ध की तरह पूरी दुनिया उस त्रासदी का सामना करने, करना चाहेगी, या दुनिया में ऐसा कोई भी देश नहीं है जो आज के समय में ये सोचे कि हम किसी भी दो देश के बीच विवाद के मामले में अपनी सैन्य ताकत का इस्तेमाल करके उस युद्ध में डायरेक्टली शामिल हों। इस बात पर पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है कि रशिया ने जिस तरीके से एग्रेशन दिखाया, बहुत ही डीप पेनेट्रेशन किया जाके, और आज अभी आप देख सकते हैं जो सबसे लेटेस्ट न्यूज़ अभी जो न्यूज़ चैनल्स में चल रही है कि कीव तक रशिया आ चुका है। रशियन आर्मी ने उसके जितने सैटेलाइट्स जो टाउन थे उनको पूरी तरीके से आइसोलेट कर दिया है। वहाँ के लोग पूरी तरीके से घरों में दुबक के बैठ चुके हैं। वो कर करें भी तो क्या करें। एयर स्ट्राइक्स हो रही हैं बहुत सारे, हर प्रकार से, चाहे रशियन हम बात करें अगर आर्म फोर्सेस की, उनको पूरी तरीके से सपोर्ट करने के लिए रशियन जो रशियन जो आर एयर एयर फोर्सेस हैं वो हर तरह से तैयार हैं। और दोस्तों, सबसे बड़ी बात, रशिया और यूक्रेन का कोई कंपैरिजन नहीं है। अगर आप देखें, अगर हम रशियन आर्मी की बात कर लें तो उनके पास साढ़े आठ लाख आर्म फोर्सेस का उनके पास काफिला है, जो कि दुनिया में बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही प्रशिक्षित आर्मी मानी जाती है। हालांकि यूक्रेन का भी अगर आप एक देश के तौर पे देखेंगे तो बहुत बड़ी आर्मी कही जाएगी, ढाई लाख है, लेकिन फिर भी रशिया के सामने अगर आप देखें, बात सिर्फ यहाँ पे नंबर ऑफ आर्म फोर्सेस की नहीं है, बात यह है टेक्नोलॉजी की। जो रशियन टेक्नोलॉजी है, जिस तरीके के उनके एयर डिफेंस सिस्टम्स का पूरी दुनिया में बोलबाला है, जैसे कि हाल ही में आपने एस फोर हंड्रेड का जिक्र सुना होगा, तो ये साबित करता है कि बहुत सी ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं। अगर वो हाइड्रोजन बम की टेक्निक की बात करें, जो एटॉमिक बम्स बहुत सारे ऐसे हैं जिसके बारे में शायद दुनिया नहीं जानती है, या अभी हाल हाल में अगर आप जिस तरीके से रशिया का अगर आपने हाइपरसोनिक वेपन प्रोग्राम देखा होगा तो आपको पता होगा कि किस तरीके से दुनिया की सबसे शानदार, सबसे बेहतरीन और सफल टेक्नोलॉजी अगर हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी का है, हाइपरसोनिक जो भी उसके मिसाइल्स हैं, वो रशिया के पास ही है। दो मिसाइलों का मैं जिक्र करना चाहूँगा, जिरकॉन और किंजल मिसाइलें। तो दोस्तों, यहाँ पे हमें कुछ चीज़ें सबक लेने की ज़रूरत है। अब बात करते हैं, अभी आज यूक्रेन के प्रेसिडेंट के सुर भी बदले नज़र आ रहे हैं। दो दिन पहले कुछ और सुर थे, या पिछले कुछ महीनों से जिस तरीके से ये जो टेंशन चल रही है दोनों देशों के बीच, तो बहुत सारी चीज़ें एक दूसरे के बारे में बोली जा रही थी। जाहिर सी बात है, ऐसा वॉर टाइम में होता है। रशिया के अपने दावे हैं, यूक्रेन के अपने दावे हैं, लेकिन यहाँ पे सोचना होगा कि हमें प्रैक्टिकल होकर सोचना पड़ेगा। बात सिर्फ कुछ महीनों पहले की नहीं है, कुछ दशक पहले हम जाते हैं। आज से कुछ लगभग तीन दशक पहले वेस्टर्न कंट्रीज़ के, स्पेशली ब्रिटेन, अमेरिका और कुछ जो बहुत ही मजबूत देश हैं यूरोप के, उनके कहने पे यूक्रेन ने अपने सारे एटॉमिक जो उसके पास जो वेपन्स थे उसे उसने डिस्ट्रॉय कर दिया। अब दोस्तों ज़रा सोच के देखिए कि आज के समय में कोई भी देश जिसके पास एटॉमिक वेपन्स हैं, उनसे प्रत्यक्ष रूप से भिड़ने की कोशिश कोई नहीं करेगा। एक छोटा सा देश है नॉर्थ कोरिया, लेकिन क्योंकि उसके पास भी न्यूक्लियर वेपन्स की टेक्नोलॉजी है और वो हर बार साबित करता रहता है अपने न्यूक्लियर जो भी वो परीक्षण करता है, इस माध्यम से साबित करता है दुनिया को, और ये हमेशा स्पष्ट शब्दों में कहता है कि हमें दुनिया हल्के में ना ले, अगर हमें कोई बर्बाद करना चाहेगा तो हम भी उसी तरीके से रिटेलिएट करेंगे और उसी मजबूती के साथ रिटेलिएट करेंगे। दोस्तों, बात अगर भारत पाकिस्तान के सिचुएशन की ही कर लें, जाहिर सी बात है भारत बहुत बड़ा देश है, पाकिस्तान भी एटॉमिक वेपन की टेक्नोलॉजी हासिल करने वाला ओआईसी मुल्कों में एकमात्र देश है। दोस्तों, कहीं ना कहीं से दोनों देश न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी वाले हैं। चाइना भी हमारा पड़ोसी, वो भी बहुत ज़्यादा संपन्न है डिफेंस टेक्नोलॉजीज़ के मामले में, और पिछले कुछ दो दशकों में जो उस, जो उसने प्रोग्रेस और डेवलपमेंट हासिल की है, वो वाकई पूरी दुनिया को चौंकाने के लिए या ये बताने के लिए काफ़ी है कि जब तक पूरी दुनिया ये मानती रहे कि हम श्रेष्ठ हैं, खासतौर से जो वेस्टर्न नेशंस हैं, अमेरिका जो खुद को सुपर पावर कहने का हमेशा दम्भ भरता है, हालाँकि है भी, लेकिन अगर पिछले कुछ दो दशक में अगर आप देखें तो अमेरिका की साख काफ़ी गिर चुकी है। रीज़न क्या है? दूरदर्शिता ना होना आपकी सोच में। तो दोस्तों, ये समय है इस घटनाक्रम से जो रूस और UKRAINE के बीच हो रहा है, उससे हमें तीन चार मोटी तौर पे जो बातें हैं, सबक है, उसे सीखना चाहिए। दोस्तों, सबसे पहली बात कि अगर आप कमज़ोर हैं तो ये आपकी कमी है, खुद को मजबूत बनाइए। कमज़ोर का साथ देने के लिए बड़ी-बड़ी बातें तो लोग ज़रूर करते हैं, लेकिन कोई साथ नहीं देता है, जैसा कि UKRAINE को पता चल रहा होगा। अमेरिका और नाटो कंट्रीज़ का एक पपेट बन के रह गया और आज वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की को एहसास हो रहा होगा कि उन्होंने कितनी बड़ी चूक की है, कितने मिसकैलकुलेशंस थे उनके रशिया को समझने में शायद। और ये बात सिर्फ ज़ेलेंस्की की नहीं है, इवन जो बाइडेन या जो भी यूरोपियन नेशंस हैं उनसे भी कहीं ना कहीं से एक बहुत ही ज़्यादा खुद को आ, कहा जाएगा कि खुशफहमी में जी रहे थे, जो शायद रशिया को बहुत ही ज़्यादा अंडर एस्टिमेट इन लोगों ने किया था। तो इससे सबक मिलता है कि अगर आपको टिके रहना है तो खुद को मजबूत बनाइए। दूसरा जो सबसे बड़ा इस घटनाक्रम से हमें सबक सीखना चाहिए कि आपकी लड़ाई आपकी है, ये आपको तय करना है कि आपकी विदेश नीति आपको कैसे रखनी है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम इंडिया की बात करें, वर्तमान समय में हमारे देश के काफ़ी सारे ऐसे नियो लिबरल्स हैं, बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, कह रहे हैं कि India should take a stand, human rights violation, Russia ने वो क्या किया, कैसे किया। दोस्तों, ऐसे लोगों को मैं क्या बताऊं, सिर्फ एक ही चीज़ कह सकता हूं, इतिहास में एक बार जाके देखिए, कई ऐसे मौके रहे हैं। आज ये UKRAINE जिनके कि दो दिन पहले जो इंडिया में इनके डिप्लोमेट हैं, उनके जो राजदूत हैं, उन्होंने कहा कि मोदी जी को इंटरफेयर करना चाहिए, रशिया के राष्ट्रपति से बात करनी चाहिए कि इस स्थिति में हमारा साथ दें। दोस्तों, मैं कहना चाहूँगा कि ये वही UKRAINE है जिसने कि दो मोर्चों पे भारत का ओपनली विरोध किया है। सबसे पहली बात करते हैं 1998 में जब इंडिया ने न्यूक्लियर प्रोग्राम अपना जो न्यूक्लियर परीक्षण किया था, तब UKRAINE उन देशों में कुछ प्रमुख तौर पे था, कुल 28 या 30 देश थे जो खुलकर बोल रहे थे कि इंडिया पे इतने ज़्यादा कड़े इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाए जाएं ताकि वो पूरी तरीके से अलग थलग पड़ जाए।
दोस्तों, ये तो इंडिया की नीति है ना कि इतनी बेहतरीन फॉरेन पॉलिसी है कि आज वो र-, रशिया के साथ तो उसकी पुरानी मित्रता जो है वो तो हर बार साबित भी करता है और हमेशा निभाता है, बहुत ही मध्य मार्ग अपनाता है, जो कि मैं बहुत ही तारीफ़ करना चाहूँगा कि किसी भी देश को सबक लेना चाहिए कि फॉरेन पॉलिसी हो तो इंडिया जैसी। आप अगर किसी गुट में जाते हैं पूरी तरीके से तो उस गुट के गुलाम हो जाते हैं। हो सकता है बहुत सारी बातें आप नहीं बोलना चाहते हो, फिर भी बोलना पड़ता है। बेस्ट एग्जाम्पल आप देख सकते हैं UKRAINE के साथ क्या हो रहा है और बहुत सारे यूरोपीय देशों के साथ क्या हो रहा है, क्योंकि उन्होंने अमेरिका का गुट अपनाया, जिन्होंने जिसका गुट अपनाया उसको बात बोलनी है। लेकिन यहाँ पे एक बहुत ही आदर्श, बहुत ही संतुलित जो फॉरेन पॉलिसी का नज़ारा है वो इंडिया ने साबित करके दिखा दिया कि हमें किसी का ना तो पूरी तरीके से दुश्मन होना है, ना तो पूरी तरीके से किसी के पाले में बैठ जाना है। तीसरी बड़ी जो हमें लर्निंग मिलती है, लेनी चाहिए इस घटना से, आपको बहुत ही प्रैक्टिकल होकर सोचना चाहिए। दोस्तों, अभी मैं अक्सर देखता हूँ हमारे देश में बहुत सारे ऐसे मुद्दों पे बहुत बड़ी-बड़ी बातें होती हैं। लोग कहते हैं सिर्फ डिफेंस में खर्च करने से देश नहीं चलेगा, रोज़गार होना चाहिए, सब कुछ होना चाहिए, सारी चीज़ें। जाहिर सी बात है, बहुत अच्छी बात है जो लोग ये सोच रखते हैं, सबको सोच रखनी चाहिए, चाहे आप हों चाहे मैं हूँ। दोस्तों, लेकिन एक बात हमें और सोचनी चाहिए, UKRAINE एक बेहतर एक एग्जाम्पल है, एक ऐसा नज़ीर पेश करता है कि जो यूरोप के वैभवशाली देशों में जिसकी गिनती होती है। अभी तक की मैं हालत बता रहा हूँ, लेकिन क्या इस वैभव, संपन्नता और हर प्रकार से संपन्न होने के बावजूद क्या इस स्थिति में वो डिफेंड कर पाया खुद को? तो जो लोग ये तर्क देते हैं कि सिर्फ बिजली, पानी, शिक्षा और इस चीज़ से देश चलता है या ये ज़रूरी है, डिफेंस ज़रूरी नहीं है, तो ज़रा सा वो UKRAINE के बारे में देखें। दुनिया को एक्सपोर्ट करता फिरता है, पाकिस्तान को टैंक एक्सपोर्ट करता है, दुनिया के कई देशों को एक्सपोर्ट करता है। दुनिया का सबसे बड़ा जो ट्रांसपोर्ट जो ये, अ, विमान है एंटोनोव, वो भी UKRAINE में ही बनता है। क्या हो गया? आज काम आया आपके कोई? नहीं, क्योंकि आपने क्या सोचा था कि ये इक्कीसवीं, इक्कीसवीं सदी में हमला कौन करेगा? दोस्तों, कभी भी कुछ भी हो सकता है, इसीलिए गलत फहमी में ना जिए। तीसरी शिक्षा है कि गलत फहमी में ना जिए, प्रैक्टिकल होके सोचें। दुनिया को डिफेंस इक्विपमेंट बाद में बेच लेना, पहले खुद को मजबूत, मजबूत कर लो। चौथी सबसे बड़ी चीज़, सुरक्षा के दृष्टि से सिर्फ और सिर्फ हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि कोई जो मजबूत एलाई है वो आपके साथ रहे, क्योंकि जो जियोपॉलिटिकल सिनेरियो होते हैं दुनिया में, सब कंट्रीज़ के अपने कुछ कुछ मजबूरियां हैं, उनके कुछ स्ट्रॉन्ग, कुछ उनकी कुछ स्ट्रेंथ हैं, कुछ वीकनेसेस हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसका जिसकी वजह से वो खुल के किसी देश के साथ ना तो विरोध कर सकते हैं, ना खुल के पूरी तरीके से किसी पाले में जाके बैठ सकते हैं। तो चौथी बात हमें ये सीखनी चाहिए कि आपको अपने आप पे दूरदर्शिता के अनुसार ये सोचना पड़ेगा, आपको इस आधार पे अपने आप को आकलन करना चाहिए कि आप आने वाले समय के लिए किस तरीके से अपनी विदेश नीति को तय कर रहे हैं, आपकी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसका क्या अप्रोच है। क्योंकि जिस तरीके से जाहिर सी बात है इस स्थिति में किसी को सही या गलत कहना उचित नहीं होगा, लेकिन कुछ पॉइंट्स का यहाँ पर जिक्र करना बहुत ज़रूरी है। नाटो नाटो देशों ने जिस तरीके से ये कहने के बावजूद कि वो बहुत सारे ऐसे कंट्रीज़ को शामिल नहीं करेंगे जिस जिसकी वजह से फिर से कोई शीत युद्ध जैसी सिचुएशन पैदा हो पूरी दुनिया में, नाटो देशों ने ठीक उल्टा काम किया। दोस्तों जाहिर जाहिर सी बात है, यहाँ पे आप इस तरीके से समझिए कि जो लोग कहते हैं कि आप अपना काम करते रहिए, आपसे क्या, आपको क्या फ़र्क पड़ता है, मैं अपना काम करूँगा अपने तरीके से, ठीक है। यही काम अमेरिका ने किया। तमाम जो वो देश जो कि कभी यूएसएसआर का पार्ट थे, उनमें से कई देशों को नाटो का पार्ट बनाया। यानी कि एक तरीके से आप क्या साबित करना चाह रहे हैं कि आप उतनी दूरी से रह के भी इस पार्ट को आप डिस्टर्ब कर लें अच्छे तरीके से। लेकिन कहा जाता है ना कि सबका एक दिन घड़ा भरता है, तो जब सहनशीलता की जो सीमा पार होती है तो वही अंजाम होता है जो यूक्रेन का हो रहा है। और दोस्तों ये सिर्फ एक यूक्रेन को ही सबक लेने की ज़रूरत नहीं है, अमेरिका जैसे धूर्त देश को ये ये सोचना पड़ेगा और यूरोपीय देशों को भी जो उसके खेमे में हमेशा रह के अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं, ये सुरक्षा कितने दिन रहेगी आप इसकी गारंटी नहीं ले सकते। रूस को भी ये सोचना पड़ेगा कि आपका जो भी ऑब्जेक्टिव है उसको आप कर रहे हैं, या आपको बेहतर पता होगा, वहाँ की पॉलिटिकल लीडरशिप जान रही होगी कि वहाँ क्या सिचुएशन है, असल बात तो कोई नहीं जानता है। लेकिन रशिया ने एक बहुत बड़ा यहाँ पे एक सबक दिया है पूरी दुनिया को।
बहुत सारे इकोनॉमिक सैंक्शंस लगे हैं पिछले ढाई तीन दशकों में, लगातार लगते जा रहे हैं। आज उसने अपने आप को इतना रेजिस्टेंट बना लिया है कि वो खुद को सर्वाइव करना जानता है। यानी कि इससे एक और लर्निंग मिलती है कि अगर आपको अपने पे भरोसा है, आप प्रैक्टिकल होकर सोचते हैं, तो फ़र्क नहीं पड़ता है कि दुनिया का कौन सा मुल्क आपका कितना बड़ा विरोधी है, अब क्या कर पाएगा। फ़िलहाल तो ये साबित हो रहा है। तो खुशफहमी में ना जिएं, असलियत को देखें, क्योंकि दुनिया इमोशन से नहीं चलती है। प्रैक्टिकल होके सोचें लाइफ में, अदरवाइज़ हश्र वही होगा जो UKRAINE का हो रहा है। बेहतर है खुद को मजबूत बनाएं और किसी के गुलाम ना बने पूरी तरीके से। ठीक है, आप किसी गुट का समर्थन कर सकते हैं, किसी के साथ रह सकते हैं, लेकिन अपनी जो वैल्यू सिस्टम है, आपका अपना जो हित है, नेशनल इंटरेस्ट है, उसके साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। क्योंकि जियोपॉलिटिकल सिनेरियो में ना तो कोई किसी का परमानेंट मित्र रहा है, ना कोई किसी का परमानेंट शत्रु रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि इस घटनाक्रम से काफ़ी देशों को बहुत सबक मिलेगा। और काफ़ी दिनों से एक डिबेट चल रहा है कि क्या न्यू वर्ल्ड order चेंज होने की बात है, तो ये बात ही नहीं करनी चाहिए, आपको देखना पड़ेगा, ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा, वाकई न्यू वर्ल्ड order चेंज हो रहा है। अब गया ज़माना जब यूरोपीय देशों और अमेरिका दुनिया की दादागिरी करते थे, वो ज़माना गया, बीते दिनों की बात हो गई। अब ज़माना एशिया का आ रहा है और भारत जैसे मुल्कों के लिए तो बहुत बेहतरीन समय आ रहा है। बस आप भी अपने आप को सतर्क रखें और सुरक्षित रखें, मजबूत बना के रखें। Thank you so much guys.